अमिताभ बच्चन की फिल्म कुली के दौरान हुए एक्सीडेंट की वजह से इस फिल्म के प्रति लोगों का क्रेज इतना ज़्यादा बढ़ गया था कि थिएटर्स में टिकट 2-2 3-3 दिन के बाद भी नहीं मिलती थी। इसी दौरान सुभाष घई की भी एक फिल्म रिलीज हुई जिसका नाम था हीरो। जी हाँ, शेषाद्री की पहली फिल्म ये jackie shroff की डेब्यू फिल्म थी और सामने थे मेगा स्टार, बॉक्स ऑफिस के बादशाह, और ऊपर से उनके एक्सीडेंट की वजह से इस फिल्म को देखने का लोगों में क्रेज। आप सोच सकते हैं कि इस दौरान कोई फिल्म हिट तो क्या चल भी ना पाए। तो दोस्तों, ये चमत्कार असल में हुआ था और फिल्म इंडस्ट्री को jackie shroff हीरो के रूप में मिला था। इस दौर के लोगों का मानना था कि यह फिल्म कुली फिल्म के आगे पानी भी ना मांग पाती अगर एक चमत्कार ना हुआ होता। दरअसल हुआ क्या, पब्लिक थिएटर तो पहुंचती थी अमिताभ बच्चन की कुली फिल्म देखने के लिए, लेकिन भीड़ इतनी होती थी कि टिकट 2-2 3-3 दिन के बाद भी नहीं मिलती थी। तो उस समय थिएटर दूर दूर होते थे तो लोग भी दूर दूर से ही आते थे। तो दर्शक सोचते थे कि दूसरे थिएटर में हीरो फिल्म लगी है, अब आए हैं तो ये फिल्म देख लेते हैं। फिल्म असल में अच्छी भी थी। उस फिल्म में शम्मी कपूर थे, संजीव कुमार थे और मीनाक्षी थी, और इसके साथ फिल्म के गाने भी बाकमाल थे जो आज भी सुनने को मिल जाते हैं। तू मेरा हीरो है, तू मेरा दिलबर है, याद तो होगा ही आपको। आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने ही इस फिल्म की मशहूरी शुरू कर दी। लोग जब कुली फिल्म ना देख पाने की मायूसी के साथ वापस घरों को जाने वाले होते थे तो कोई ना कोई उन्हें कह देता था कि हीरो फिल्म भी बहुत अच्छी है, आए हो तो वो फिल्म भी देख लो। हुआ ये कि अमिताभ बच्चन की चोट और हीरो फिल्म के म्यूजिक की वजह से पब्लिक दोनों फिल्मों में बट गई, जिसका फ़ायदा दोनों फिल्मों को हुआ। कुली फिल्म तो हिट होनी ही थी, साथ साथ हीरो फिल्म भी सुपरहिट साबित हो गई और Bollywood को jackie shroff जैसा एक और सुपरस्टार मिल गया। और इस फिल्म के बाद jackie shroff का करियर शुरू हो गया, ऐसा ज़्यादातर मैगजीन बोल रहे थे उस दौर के। क्या आप भी ऐसा कह सकते हैं कि अमिताभ बच्चन के एक्सीडेंट की वजह से jackie shroff का करियर भी बन गया? आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल मत भूलिएगा, और इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।